Hey everyone, my name is Dolly and welcome back to my channel Swastik Ki Mom. तो जी ये जो व्लॉग आप देख रहे हैं ये है संडे और मंडे का मिक्स व्लॉग। संडे को हमें जाना था kusthashram, दादी के नाम से bhandara करवाना था। आ, दादी के फ़ोटो का जो फ्रेम था वो टूट गया था, उसको नया बनवा कर लगा दिया था। दादी को प्रणाम करके उनका आशीर्वाद लेकर हम चले गए थे kusthashram की तर, तरफ। तो ये है वो आश्रम जहाँ हमें bhandara कराना था। यहाँ एक बहुत खूबसूरत सा मंदिर भी था। और संडे को हम करीब एक बजे घर से निकल गए थे और भंडारे वगैरह करा के हम इवनिंग में वापस आ गए थे। सॉरी, आ गए आफ्टरनून में ही वापस थे, एक डेढ़ घंटे में। और ये बेटा जो है, बेटे को स्कूल से एक फॉर्म मिला है, चैरिटी फॉर्म, तो बस वह वो ना सोसाइटी में चला गया था और कुछ फ्लैट्स में गया, तो उसको फोर हंड्रेड टेन जो था अमाउंट उसने कलेक्ट कर लिया था, वही वो शो कर रहा है। अब ये हो गए हैं ढेर सारे बर्तन, क्योंकि आश्रम से आने के बाद हम आ, सब लोग सो गए थे। संडे का दिन था, आ, बहुत ज़्यादा कुछ चिंता थी भी नहीं। फिर मैं इवनिंग में उठी तो फिर सबसे पहले मैंने जो भी बर्तन इधर उधर फैले हुए थे उनको सोचा कि पहले मैं सिंक में भर देती हूँ। और सिंक में भरने के बाद मैंने फटाफट से इन सबको वॉश कर लिया था, क्योंकि इसके बाद खाना भी बनाना था और नेक्स्ट डे था मंडे, तो उसकी भी मुझे तैयारी करके सब आज ही रखनी थी। तो फटाफट से सारे बर्तन साफ़ करने के बाद मैंने एक कपड़ा गीला करके गैस को और स्लैब्स वगैरह को अच्छे से मतलब पोंछ दिया था। और बहुत कुछ ज़्यादा हैवी खाने का मन नहीं था, क्योंकि दोपहर का खाना हम खा कर गए थे, उसके बाद हम आके सो गए, तो डाइजेशन बहुत ज़्यादा हुआ नहीं, तो हैवी हैवी फील हो रहा था। तो फिर हम मुझे एक सिंपल सी खिचड़ी बनानी थी और रायता वगैरह बस वही बनाना था। तो ये जो अरबी है वो मैंने छील करके और धो करके फ्रिज में स्टोर कर दी थी। मंडे मॉर्निंग में मुझे इसको बनाना है। तो फिर एक्चुअली इतना काम करके रख दो ना, इसको छीलने के प्रोसीजर में भी बहुत ज़्यादा टाइम जाता है, तो मॉर्निंग के लिए मैंने नहीं छोड़ा था। तो ये है next day morning, Monday morning. तो रात में जो चीज़ें अरेंज नहीं थी अपनी अपनी जगह पे, तो सबसे पहले उठ के मैंने अपना जो डेली का रूटीन था वो फॉलो किया। उसके बाद मैं आ गई थी हॉल वाले एरिया में सोफे का। सबसे पहले आकर के मुझे ना यही दिखाई देता है कि पहले इस कवर को सेटल डाउन करो, उसके बाद शायद कुछ और काम मेरे हाथ में पड़ता है। अगर ये अस्त व्यस्त रहता है तो मेरे हाथ में ना काम पड़ते नहीं हैं। फ़ोन पे बात करी होगी मैंने या हस्बैंड ने, तो वो भी इसी तरीके से <laughs> उल्टा सीधा रखा हुआ था। तो फिर उसके बाद ये चीज़ें सेटल डाउन करने के बाद मैं आ गई थी किचन में। बनानी थी अरबी जो मैंने रात धो करके रख दी थी। तो सबसे पहले उसे बनाने के लिए मुझे चाहिए था मसाला। तो मसाला मुझे पीसना था, क्योंकि आज मैं सूखी नहीं बना रही हूँ, रसे वाली बना रही हूँ, तो उसके लिए मुझे पिसा मसाला चाहिए था। उधर बेटे को उठा दिया था, तो बस उसी से कुछ ना कुछ मैं बोल रही थी कि उठ जाओ या फिर कुछ भी।
आ, फिर इसके बाद मैंने फटाफट से मसाला पीस लिया था और बीच बीच में ये प्रोसीजर मेरा चलता रहता है बेटे को उठाने वाला। आ, अभी भी देखिए बाहर आप देख पा रहे होंगे बहुत ज़्यादा दिन नहीं निकला है। मैं कर्टन्स हटा देती हूँ, बेटे को बोल देती हूँ कि सोफे पे लेट जाओ। तो किचन से बार बार जो है ना उसको आवाज़ देते रहना होता है कि उठ जाओ उठ जाओ, और अगर रूम में रहेगा तो वो सोता ही रह जाएगा क्योंकि मैं किचन में होंगी और बार बार मैं रूम में जा नहीं पाऊँगी, बस इसलिए। अब मैंने जो अरबी थी उसको छौंक दिया था। आ, मैं खाना मोस्टली सरसों के तेल में ही बनाती हूँ। मतलब कहने का मतलब ये है कि बहुत से लोग अलग अलग ऑयल्स में भी बनाते हैं, जैसे मूंगफली का हो गया या फिर सोयाबीन का हो गया, इस तरह। बट मैं मतलब बचपन से ही खाया है सरसों के तेल में ही खाना, तो वो आ, लगा हुआ है मुंह पे कि उसी में बनता है तभी टेस्ट आता है। तो ये जो घुइया होती है, हमारे यहाँ घुइया बोलते हैं अरबी, वो मुझे बहुत पसंद है, रसे वाली, मतलब पसंद सूखी वाली भी है। बट क्या हुआ था इस सीज़न में मैंने मैक्सिमम टाइम जो है वो सूखी बनाई थी, फिर उससे थोड़ा सा मेरा जी भर गया था कि अब मतलब रसे वाली बनाती हूँ। तो दो बार से, मतलब ये दूसरी बार है, अब तो अरबी ख़त्म होने वाली है क्योंकि ठंडियाँ आ गई हैं, तो मन किया कि मैं इसको बनाऊँ ये रसे वाली। तो एक बार पहले मैंने कभी नाइट में बनाई थी, आज ये मॉर्निंग में बना ली थी। तो इसमें मैं जो है लहसुन और प्याज जो है पीस करके डालती हूँ। इसका कलर रेड रेड इसलिए हो गया था कि जब सब्जी लाए थे तो उसमें जो हरी मिर्च डाल देते हैं वो लोग, वो दी थी, तो मैंने धो करके ऊपर टोकरी में रख ली। तो चार पांच मिर्च जो है वो क्या हो गई, रेड हो गई, मतलब पक गई। तो मैंने जब मसाला पीसा तो उसमें हरी की बजाय ये लाल ही डाल दी, क्योंकि फिर ये और ज़्यादा रेड हो जाती, ज़्यादा पक जाती तो ये ख़राब हो जाती, इसलिए इस मसाले का कलर जो है रेड हो गया है। बाकी मैं इस वाली सब्ज़ी में टमाटर नहीं डालती हूँ। बाकी ये अरबी जो है मैंने कट करके रात में नहीं रखी थी, और अब देखिए मसाला होगा इतनी देर में मैं अरबी को भी कट कर ले रही हूँ। ऐसा कुछ भारी काम नहीं है इसको कि मैं साथ साथ में कट इसको ना कर पाऊँ। तो साथ साथ में इसमें मैंने अरबी को जो है कट कर लिया है, राउंड राउंड शेप में ही मैं इसमें अरबी को जो है कट करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने बढ़िया सा तड़का लगा दिया है। अच्छा, मैं जो सूखी सूखी वाली बनाती हूँ अरबी की सब्ज़ी, तो वो भी मैं अजवाइन से ही तड़का लगाती हूँ, और अगर मैं ये रसेदार बनाऊँ तो भी जो है मैं अजवाइन से ही तड़का इसमें लगाती हूँ। अब शायद बेटा यहाँ पे उठ चुका है, आवाज़ तो मैं उसको बराबर से देती जा रही हूँ। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि कलर देखिए कितना प्यारा लग रहा है। मतलब ये जो घुइया बन रही है ना, तो बनाते बनाते मन करने लगता है कि इसको खा लो। बट ये इसमें अभी पानी पड़ेगा और पानी से ये गलाई जाएगी। आ, मतलब जब हम सूखी बनाते हैं तो उसको तो हम कुकर में ही पहले उसको गला लेते हैं, उसके बाद हम मतलब हरी मिर्च वगैरह पीस करके तड़का लगा देते हैं, बट इसमें ऐसा नहीं है। इसमें पिसा मसाला मैं डालती हूँ और उसी से जो है इसको पानी लगा करके डायरेक्ट इसको कढ़ाई में ही गलाया जाता है। और अगर कभी-कभी ऐसा होता है ना कि नहीं गल रही है तो फिर जैसे हो जाता है कभी-कभी कि अरबी ठीक ना हो तो वो नहीं गलती है, तो हम क्या करते हैं, छौंक दिया कढ़ाई में और पता चल गया कि नहीं गल रही है तो हम इसको प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र करके उसमें दो तीन विसल लगा दीजिए, फिर ये हो जाती है, फिर उसमें इतना ज़्यादा ड्रामा नहीं होता है। अब ये छौंकने के बाद काम देखिए ये था आ, कि पहले जो टोकरा भरा रात के जो बर्तन धुले थे खाना वाना खा के, उनको मैंने अपनी अपनी जगह पे सेट किया। और सेट करने के बाद मुझे गूंदना था आटा, और रात में दूध वगैरह गर्म किया था तो उसका भगोना और गिलास वगैरह पड़े थे। और अभी जो तड़का लगाया है सब्जी में उससे भी दो चार बर्तन निकले हैं, वो धुलने हैं। अब जैसे मैं आटा गूंद रही हूँ तो इसकी परात मुझे धो करके इतने बर्तन रखने हैं और केवल दो पराठे मुझे बेटे के लिए इसके बाद बनाने रहेंगे। उसके बाद बेटा चला जाएगा स्कूल, उसके बाद जो स्टार्ट होगी वो होगी क्लीनिंग। अच्छा, फिर हस्बैंड के लंच की बारी आती है। सब्जी मेरी रेडी है बट हस्बैंड का लंच जो है मैं झाड़ू पोछा करने के बाद टाइम मिल जाता है तो बीच में नहा के बना देती बना देती हूँ रोटियाँ, और अगर टाइम नहीं मिलता है, उनका हो रहा होता है टाइम जाने का, तो फिर मैं क्या करती हूँ बिना नहाए उनके लिए रोटियाँ बना देती हूँ। यहाँ पर मैं आ गई हूँ बेटे के लिए दो पराठे बनाने के लिए। सब्जी अभी कंटिन्यूसली हो रही है, मैंने उसे चेक भी किया था बीच में, तो अभी उसमें थोड़ा सा कसक जो बोलते हैं वो थी, मतलब हल्का सा मुझे ऐसा लग रहा था कि हल्का सा अभी इसको और गलने देते हैं। इसको बस पीसेस जो होते हैं उसको मैं करछी से कट करके देख लेती हूँ, पता चल जाता है गला है या नहीं गला है। देसी घी में पराठा बनेगा तो अब जो है जमने लगा है देसी घी, तो तवा के नीचे गैस जला दी थी, तो देसी घी का डब्बा मैंने तवा पे रख दिया था क्योंकि वो फिर मेल्ट हो जाए, क्योंकि वो गाढ़ा गाढ़ा होता है ना, जम जाता है, तो वो लगाने में नहीं आता है पराठे में इजीली। मतलब लगा तो आप तभी भी लोगे बट जब पराठे के अंदर जब फिल करते हैं ना तो वो बनाने में नहीं बनता है। अब बेटे के लिए मैं किस तरह से, ये रसेदार सब्जी है उसको तो वैसे भी मैक्सिमम चीज़ों से कि ये नहीं ले जाना वो नहीं ले जाना है करता है, तो मैंने इसके कुछ पीसेस निकाले और फॉक की हेल्प से इनको मैश कर लिया और हल्का सा नमक डाल दिया, क्योंकि नमक जो है वो रसे में है और इसमें तो हल्का फुल्का ही गया होगा अरबी में। तो अब इनको मैश कर लिया है अच्छे से और अब क्या करूँगी, पराठे के बीच में इनको फिल कर दूँगी और रोल बना के दे दूँगी। आ, उनको उसको ना अब पता भी नहीं चलेगा कि मम्मी ने भर के दिया क्या है। बच्चों का क्या होता है ना, देख कर के ड्रामे होते हैं कि अरे ये बना है तो मुझे नहीं खाना है, हालांकि ये हैबिट बहुत ज़्यादा गलत होती है, बट I think maximum बच्चों में ये चीज़ होती है कि देख करके ये अरे ये नहीं खाना है, अब आप ऐसे पराठे में भर दीजिए, कुछ पता नहीं चलेगा, बस नमक मिर्च का स्वाद आएगा और वो ईज़िली खा भी लेंगे। और घर पे तो यही होता है, देख लिया है कि ये चीज़ है, मम्मा ये नहीं खानी है, मम्मा वो नहीं खाना है, कि मुझे अलग बना दो, ये कर दो, कि पास्ता बना दो या मैगी बना दो। तो अभी उसका लंच पैक कर दिया था और अभी उसके जाने में है टाइम, वो हो रहा है रेडी। तो यहाँ पे आयरन की कढ़ाई में सब्जी थी, इसलिए तो मैंने इसको सोचा कि इसको ट्रांसफ़र कर देती हूँ। यहाँ पे एक्चुअली बेटा जाने के लिए रेडी हो रहा था, वही मुझसे कुछ कह रहा था तो मुझे हंसी आ गई थी। तो यहाँ हो गए सात बज के बीस मिनट, सात बज के बीस मिनट पे ही ये घर से निकलता है। पापा के पैर छू लिए थे, मेरे को प्यार करने आया, मैंने कहा मेरे पास भी पैर हैं, छू लो इनको भी। <laughs> तो बस वही हंसने लगा था। अब यहाँ बेटा चला गया है स्कूल, मैं आ गई हूँ फटाफट से अंदर, क्योंकि क्लीनिंग का जो है पूरा काम अभी भी मेरा पेंडिंग है। तो बस अंदर आने के बाद जो चीज़ें अपनी अपनी जगह पे नहीं होती हैं तो सबसे पहले मैं उन्हीं को अपनी अपनी जगह पे अरेंज करती हूँ। नारियल पानी पिया, पान गिलास वहीं छोड़ दिया, टूथपेस्ट किया तो टूथपेस्ट वहीं छोड़ दिया। तो अच्छा, ये रहा मेरा एक और क्रिएशन। ये वही वाला बॉक्स है जो मैंने किट्टी पार्टी वाले ब्लॉग में, जिसमें मेकअप का सामान रखा था, उस डिब्बे को एज अ ट्रे मैंने यूज़ किया था। अब इस डिब्बे से मैंने एक झरोखा तैयार किया था, रियल में बहुत प्यारा लुक निकल के आया था। I think video में भी अच्छा लग ही रहा है। तो अब आ जाते हैं क्लीनिंग वाले पार्ट पे। अंदर आ गई थी तो सबसे पहले जिस बेड पे हम सोते हैं उस बेड की चादर को अच्छे से झाड़ दिया था। बिछाऊंगी अभी नहीं क्योंकि लेट हो जाएगा बहुत ज़्यादा। अब झाड़ के रख दी है, अब इससे कोई गंदगी तो गिरनी है नहीं। तो फिर मैंने सोचा कि जब मैं फ्री हो जाऊंगी आ, सारे कामों से, तब मैं फुर्सत में इसको बिछा लूँगी। फिर सारी चीज़ें जो अपनी अपनी जगह पे नहीं थी उन्हें सेट किया। उसके बाद लगा ली थी फटाफट से झाड़ू। झाड़ू लगाने के बाद जी नंबर आ जाता है इसका डस्टिंग का। तो डस्टिंग मैं फटाफट, अभी इस समय ऐसा मौसम हो रहा है कि दोबारा से जो है गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं, ऐसा फील आता है। हालांकि बीच में मौसम ऐसा हो गया था कि मतलब ठंड लगने लगी थी, मॉर्निंग में अच्छी खासी ठंड लगी थी। इस समय मैं काम कर रही हूँ तो मुझे पसीने भी आ रहे हैं और गर्मी लग रही है। तो जी ये एक छोटा सा ब्लॉग था, अगर कुछ भी इस ब्लॉग में आपको पसंद आए तो ज़रूर से लाइक करिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय बाय।